जय सिया-राम। सब सुख लहे तुम्हारी सरना, तुम रक्षक काहू को डरना। जो लोग भी हनुमान जी की पूजा पाठ करते हैं, ये उनका अनुभव है कि संकटों का निवारण हो जाता है। लेकिन जो कि जीवन है, बहुत सारी चीज़ें चलती रहती हैं, जिसकी वजह से कई बार संकटों में व्यक्ति घिर जाता है। यानी एक संकट टला नहीं कि दूसरा संकट तैयार बैठा है। एक समस्या का भी निदान निकला नहीं कि दूसरी समस्या आन खड़ी हुई है। तो ऐसा होता क्यों है? जो हनुमान जी के साधक हैं, चूँकि हनुमान जी तो तुम रक्षक काहू को डरना, हनुमान जी रक्षक बन जाते हैं। इस बाबत बहुत सारे संत महात्माओं से हमने जब बातचीत की कि एक तो ये कहा जाता है कि ये पूरा संसार ही दुखालय है, सुख दुख तो आते जाते रहते हैं, लेकिन विपत्तियां टल जाएं, व्यक्ति के जीवन में इतना सुख चैन उसको मिल जाए कि आराम से ईश्वर का भक-, ईश्वर की भक्ति करता रहे, गुणगान करता रहे, इधर उधर के बारे में उसको सोचने की आवश्यकता न हो, क्या ऐसी स्थिति आ सकती है क्या? तो इसका उत्तर तो मिला कि हाँ, बिल्कुल ऐसी स्थिति आ सकती है। और ये कैसे आएगी, इसके बारे में हनुमान जी ने स्वयं कहा है। हनुमान जी प्रभु राम से कहते हैं कि कह हनुमंत विपत्ति प्रभु सोई, जब तव सुमिरन भजन न होई। जो हम पाठ करते हैं, जो पूजा करते हैं, जो अनुष्ठान करते हैं, तप करते हैं, जप करते हैं, सबका अपना एक निर्धारित फल है जो हमें प्राप्त होता है और जिसकी वजह से हमारे जीवन से समस्याएं टलती हैं, समस्याएं दूर हो जाती हैं, संकटों का निवारण हो जाता है, हनुमान जी के प्रति हमारी भक्ति बढ़ती है। ये बिल्कुल अकाट्य सत्य है, ऐसा होता है। लेकिन विपत्तियां अगर घेरे हुए हैं, एक विपत्ति के बाद दूसरी विपत्ति, दूसरी के बाद तीसरी, व्यक्ति इत-, इसी में इतना उलझा रह जाता है। बहुत सारे लोगों से बातचीत होती है, वो लोग बताते हैं कि क्या भजन में मन लगेगा, क्या व्य-, व्यक्ति भक्ति करेगा, इतनी सारी परेशानियां हैं, इतने सारे दुख हैं, इतने कष्ट हैं कि ध्यान टिकता कहाँ है। ईश्वर कम से कम इतनी व्यवस्था तो कर दें कि व्यक्ति चैन से उनकी भक्ति कर सके। ये बहुत सारे लोग हमसे पूछते हैं, कहते हैं कि इतनी व्यवस्था तो होनी ही चाहिए, ऐसा तो हो ही जाना चाहिए, कुछ ऐसा उपक्रम तो ईश्वर की तरफ से हो ही जाना चाहिए कि व्यक्ति सुख चैन से आराम से बैठ करके कम से कम ईश्वर का भजन कर सके। लेकिन समस्याएं इस कदर विकराल मुँह बाए खड़ी हो जाती हैं कि मन भटकने लगता है, ध्यान हट जाता है। इसी के बारे में श्री हनुमान जी ने कहा है कि विपत्ति तभी आती है जब आपका सुमिरन नहीं होता। यानी प्रभु राम से कह रहे हैं हनुमान जी कि विपत्ति तभी आती है, कह हनुमंत विपत्ति प्रभु सोई जब तब सुमिरन भजन न होई। यहाँ पे किसी पाठ के बारे में नहीं कहा गया है, किसी जप के बारे में नहीं, तप के बारे में नहीं। ये कहा गया है कि जब आपका सुमिरन नहीं होता, जिसको लोग सिमरन भी कहते हैं कि सिमरन करो, जो लोग सिख पंथ के हैं वो भी कहते हैं कि सिमरन बहुत आवश्यक है, सुमिरन करते। ये सुमिरन है क्या, कैसे होगा सुमिरन? जो hanuman chalisa में भी गोस्वामी जी ने लिखा है कि जपत निरंतर हनुमत बीरा, जो निरंतर हनुमान जी का जप करता है, तो निरंतर जप कैसे संभव है? व्यक्ति के तो जीवन में इतने सारे काम हैं, इतनी सारी परेशानियां, कठिनाइयां हैं, कैसे संभव है कि निरंतर जप चलता रहे? लेकिन एक ऐसी स्थिति आती है, अगर व्यक्ति चाहे और उस बात को समझ जाए, हनुमान जी कृपा कर दें, तो ऐसी स्थिति आ जाती है जहाँ पे विपत्तियों का नाश हो जाता है और एक विपत्ति के बाद दूसरी विपत्ति नहीं आती। लेकिन उसके लिए आवश्यक है कि सुमिरन हो। तो सुमिरन की अवस्था कब आती है, ये जानना बहुत आवश्यक है। क्योंकि प्रश्न ये होता है कि हम तो पाठ भी कर रहे हैं, हम जप भी कर रहे हैं, एक ठीक होता है, दूसरा बिगड़ने लगता है, कुछ दिन ठीक चला, फिर कोई ना कोई समस्या आगे खड़ी हो गई। कई बार तो समस्याएं इतनी विकराल मुंह बाए खड़ी हैं, इतनी ज़्यादा समस्याएं हैं कि ऐसा लगता है कि न जाने कब ये समस्याएं टलेंगी, दूर होंगी। इस तरह के भी प्रश्न लोगों के मन में उठते रहते हैं। तो जो हम पाठ करते हैं, जो जप करते हैं, ज़्यादातर उसमें वाचिक होता है, जो हम बोल के पढ़ रहे होते हैं। लेकिन भक्ति की स्थिति एक ऐसी आती है, वाचिक जप के बाद हम उपांशु जप की तरफ चले जाते हैं, जहाँ पे संत महात्माओं को आपने देखा होगा कि उनके होठ बुदबुदाते हैं, स्पष्ट नहीं होता कि वो क्या पाठ कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, क्या जप कर रहे हैं। सिर्फ उपांशु जप में रहते हैं वो। उपांशु जप के बाद भी एक स्थिति भक्त किया जाती है जिसको कहते हैं जिसको कहते हैं अजपा या मनसा जप कहते हैं कि भीतर ही भीतर चलते रहता है। वो व्यक्ति बाहर लोगों से बातचीत करता है, अपने सारे कार्यों को संपादित करता है, लेकिन उसके भीतर एक जप भी चलते रहता है जो बाहर किसी को सुनाई नहीं देता, लेकिन एक राम धुन हमेशा चलते रहता है, हनुमान जी का धुन एक बजते रहता है भीतर। उसके बाद भी जो एक स्थिति आती है जहाँ पे ना कोई पाठ होता है, ना जप, ना उपांशु जप, ना वाचिक जप, ना अजपा, ना मनसा, और ना ही कुछ इस तरह की बातें रहती हैं, क्रियाकलाप में व्यक्ति दिखाई देता है, बल्कि स्थिति ऐसी आ जाती है कि स्मृति आ जाती है। यानी ये जो अवस्था होती है स्मृति, कि व्यक्ति हनुमान जी को भूलता ही नहीं है, भुलाए भी नहीं भूलता।
जैसे किसी का मन कहीं पे अटक गया हो, लाखों अपने को भुलाने की कोशिश करे, घूम फिर करके मन वहीं पहुंच जाता है। ये स्मृति है कि स्मृति से वो निकलता ही नहीं है, दिल में ऐसा बैठ गया है। जैसे कि हनुमान जी के हृदय में स्वयं राम सीता इस तरह से विराजमान हैं कि कुछ भी हो वो ये वहीं विराजमान रहेंगे। ये स्मृति की अवस्था होती है जिसको सुमिरन कहा जाता है। ये सुमिरन है कि हमेशा यहाँ एक बना हुआ है, व्यक्ति भूलता ही नहीं है, व्यक्ति को अलग से किसी उपक्रम की आवश्यकता ही नहीं होती। तो ये सुमिरन की जब स्थिति आ जाती है, जब तब सुमिरन भजन ना हुई, सुमिरन फिर भजन, जब भीतर सुमिरन रहेगा, एक स्मृति बनी रहेगी, तो भजन स्वतः शुरू हो जाएगा। तो हनुमान जी कहते हैं कि व्यक्ति के जीवन में विपत्ति तभी आती है, राम से कहते हैं कि जब आपका सुमिरन और भजन नहीं होता। तो सुमिरन की स्थिति है, तो ये सुमिरन की अवस्था तभी आती है जब हम लगातार हनुमान जी के सानिध्य में खुद को रखते हैं। पहले शुरुआत तो यहीं से होती है कि हम पाठ करते हैं, जप करते हैं, फिर उसके बाद अजपा, उसके बाद फिर मनसा की स्थिति आ जाती है और उसके बाद फिर जो है स्मृति की स्थिति आ जाती है। और जब तक ये अवस्था नहीं आती तब तक ये विपत्तियां लगी रहती है, एक जाएंगी एक आएंगी, एक गई नहीं कि दूसरी आ गई, और ये स्थिति बनी रहती है। इसलिए जिन लोगों के भी जीवन में इस तरह की समस्याएं हैं तो उससे परेशान होने की, घबराने की आवश्यकता नहीं है। हनुमान जी पे भरोसा रखें, जो भी आप पाठ करते हैं आप करते रहिए और हनुमान जी से एक प्रार्थना हमेशा रहे कि वो हमारे हृदय में विराजित हो जाएं, यहाँ से हटे ही नहीं, निकले ही नहीं, भुलाए भी ना भूलें, ऐसा हृदय में गढ़ जाए, ऐसे ऐसे अवस्थित हो जाए कि वो भुलाए ही ना भूलें, तो वो स्मृति की अवस्था आ जाती है। आगे की कड़ी में हम चर्चा करेंगे sankat mochan hanuman अष्टक की। अगर बार-बार संकट जीवन में आ रहा है तो sankat mochan hanuman अष्टक की क्या महिमा है, क्या उसका भावार्थ है, क्या विधि होगी, हम इसके बारे में बात करेंगे। जय सिया-राम।